हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ छाया और मेरे किचिन में आपका स्वागत है आज हम ब्रेट से बहुत ही इजी मेंदू वड़े की रेसिपी बनाएंगे ये आसानी से और जटपड बनकर तियार हो जाते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम लेंगे चार मिडियम साइस की ब्रेट तो ब्रेट को हम छोटे छोटे टुकड़ों में तोड लेंगे ब्रेट के हमने छोटे छोटे टुकड़े कर लिये हैं अब हम इसमें डालेंगे आधा काप सूजी बारिक वाली एक मिडियम साइस का प्याज बारिक कटा दो हरी मिर्च बारिक कटी हुई आठ से दस कड़ी पत्ते जिसे मैंने बारिक बारिक काट लिया है एक इंच अद्रब का टुकड़ा जिसे मैंने कद्दू कस कर लिया है वन फॉर्थ का फरा धनिया बारिक कटा हुआ तू टेबल स्पून कॉन फ्लोर आप इसकी जगह पर टूटबल स्पून चावल काटे का भी यूज़ कर सकते हैं आप टी स्पून नमक नमक आप अपने स्वात के नुसर डालें वन फॉर्थ टी स्पून काली मिर्च पाउडर हाफ कफ फ्रेश दही अब सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे हमने इसमें सूजी का यूज़ किया है सूजी फूलेगी तो डो टाइट होगा तो हमें बिल्कुल सॉफ्ट डो लगा कर त्यार करना है हमने इसमें आधे कब दही का यूज़ किया है अब हम इसमें टूटेबल स्पून दही और डालेंगे तो डो बन कर त्यार है और आप देख सकते हैं कि डो हमने बिल्कुल सॉफ्ट लगा कर त्यार किया है अब हम इसे ढपकर 30 से 35 मिनिट के लिए छोड़ देंगे 30 मिनिट बाद डो अच्छे से सैट हो गया है और सूजी भी फुल गई है और दो थोड़ा टाइट हो गया है तो अब हम इसके वड़े बनाएंगे हातों को ओईल से ग्रिस करेंगे अब हम थोड़ा सा डो लेंगे और इससे वड़े का शेप देंगे बीच में होल करेंगे इसी प्रकार से हम सारे बड़े बना कर त्यार कर लेंगे तो सारे बड़े बना कर त्यार है तो अब हम इसे फ्राइ करेंगे गेस अन करके पेन में तेल गरम कर लिया है गेस की फ्लेम को अब हम मेडियम टू लो रखेंगे और वड़े को तेल में छोड़ेंगे एक बार में हम इतने ही वड़े डालेंगे कि आसानी से फ्राय हो सके थोड़ी थोड़ी देर में वड़े को हम पलेते रहेंगे तो वड़े पर बहुत ही अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है तो इस अब हम निकाल लेंगे और इसी प्रकार से बच्चे होए वड़े को भी हम फ्राय कर लेंगे तो सारे वड़े को हमने फ्राय कर लिया है तो आब हम इसे गर्मा ग्रम सर्फ करेंगे तो लीजे त्यारे ब्रेट से बनने वाली बहुत ही आसान सी बेंदुवडे की ये रेसेपी इस रेसेपी को आप एक बार जरूर ट्राय करें और रेसेपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें फैमिली और फ्रेंस में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब स्टैप करना ना भूले थेंक्यू